हेलो दोस्तों, तो क्या हाल चाल। तो Neet 2024 एग्जाम अगर क्वालिफाई करना है नेक्स्ट 30 टू 35 डेज प्रिपरेशन करके, तो अभी से अगर सही से करोगे तो पॉसिबल हो सकता है, वरना कुछ टाइम बाद अगर प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा आपके लिए। तो इस वीडियो का बहुत सारे स्टूडेंट डिमांड कर रहे थे कि क्वालिफाई मार्क्स के ऊपर वीडियो बनाओ, कैसे करना है, क्या करना है। तो यहाँ पे सिर्फ बात क्वालिफाई की क्यों हो रही है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट नीट एग्जाम क्वालिफाई करके MBBS Abroad से करना चाहते हैं या फिर इंडिया में अदर कोर्सेज में एडमिशन लेना चाह रहे हैं। तो कैसे करना है, चलो उसके बारे में बात करता हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ अप्रोच के बारे में। देखो, क्वालिफाई मार्क्स जो है अराउंड 150 के अराउंड रह सकता है इस बार। आपको टारगेट रखना है 200 प्लस मार्क्स लाने की। इतना टारगेट रखोगे तभी तो इजीली इतने मार्क्स आएंगे। 200 मार्क्स लाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, स्टडी रेगुलर बेसिस पे 6 से 7 घंटा ही करना है, ज़्यादा नहीं करना है। 6 से 7 घंटा आप रेगुलर बेसिस पे करो, इंक्लूडिंग इसमें 2 घंटा आप लेक्चर देखोगे, बट आपको अच्छे से करना है। 6 से 7 घंटा फोकस होकर स्टडी करना है, तभी आप आराम से इजीली क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। और इसमें आपको ज़्यादा चैप्टर्स करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, रेगुलर बेसिस पे इतना करना है। उसके बाद अगर मैं चैप्टर्स की बात करूँ, देखो अगर आप चाहो ना तो बायोलॉजी से आप क्वालिफाई कर सकते हो, बट इसके लिए मैं डिटेल वीडियो लेके आऊँगा कि कैसे करना है, क्या करना है, क्या चीज़ का ध्यान में रखना है, बायोलॉजी से सिर्फ क्वालिफाई करने से क्या दिक्कत हो सकती है, उसको देख लेना। बट यहाँ पे आपको फिजिक्स के कुछ चैप्टर्स करना है, केमिस्ट्री के भी करना है। सबसे पहले आप बायोलॉजी के इन सारे चैप्टर्स को कर सकते हो, जिस सीक्वेंस में बताया हूँ उसी के अकॉर्डिंग करना है। इसमें से एक दो चैप्टर अगर नहीं भी करोगे कोई दिक्कत नहीं। केमिस्ट्री में आप चाहो तो इनऑर्गेनिक से कर सकते हो, या फिर ऑर्गेनिक से कर सकते हो, या फिर फिजिकल केमिस्ट्री से कर सकते हो, जो आपको सही लगे उसी के अकॉर्डिंग करना, बट आपको एक ही पोर्शन चूज कर लेना है, ठीक है। और फिजिक्स में आप मॉडर्न फिजिक्स कर लोगे आराम से हो जाएगा, वहाँ से 10 क्वेश्चन तक आ सकते हैं, यानी कि एटम्स, न्यूक्लियर, डुअल नेचर और उसी के साथ जो सेमीकंडक्टर, इन सब चैप्टर से आपका 10 क्वेश्चन तक आ सकते हैं। नेक्स्ट अगर मैं प्लान की बात करूँ, देखो आपको टारगेट रखना है 20 चैप्टर्स कंप्लीट करने का। 20 चैप्टर्स जो मैंने बताया उनको करोगे आराम से 200 प्लस मार्क्स लेके आ जाओगे। तो 20 चैप्टर्स अगर आप 30 डेज में कंप्लीट करना चाहते हो तो वीकली बेसिस पे आपको एटलीस्ट 3 से 4 चैप्टर करने की जरूरत पड़ सकती है। और इसमें आपको इंक्लूडिंग रिवीजन वगैरह सब कुछ करना है, कैसे करना है आगे पता चल जाएगा आपको। और उसके बाद अगर मैं स्टार्ट की बात करूँ, देखो आपको अभी ईजी वाले चैप्टर से स्टार्ट करना है, यानी कि जो सीक्वेंस मैंने बताया बायोलॉजी का उनके बिल्कुल बेसिक्स वाले चैप्टर्स को पढ़ो। 4 से 5 दिन आप अपना हैबिट बिल्ड करो स्टडी करने का, क्योंकि अभी हो सकता है कि आपका स्टडी का हैबिट नहीं हो उतना, तो स्टडी का हैबिट बिल्ड करो, ईजी वाले चैप्टर्स को पढ़ो और थोड़ा बहुत क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की कोशिश करो, क्वेश्चंस को समझो। नेक्स्ट अगर मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको सबसे पहले करना क्या है, एनसीईआरटी जो है आपको हाईलाइटेड वाला जुगाड़ कर लेना है। टेलीग्राम चैनल वगैरह पे मिल जाएगा, वो हाईलाइटेड बुक से आपको जो है अपना बुक हाईलाइट कर लेना है। और साथ ही साथ आपको जो है नोट्स भी जुगाड़ कर लेना है, टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा नोट्स। और एनसीईआरटी अगर आप जुगाड़ कर लेते हो तो आपका फायदा हो जाएगा, खुद से करना जाओगे टाइम लग जाएगा। आपको सिंपली करना क्या है, एनसीईआरटी जब भी रीडिंग मारो, देखो आपने हाईलाइटेड कर लिया पूरा बुक को, अब आप लाइन बाय लाइन रीडिंग मारोगे। अब जो जो लाइन हाईलाइट किया हुआ है, कुछ पॉइंट एक्सप्लेन किया हुआ है, उन सब पॉइंट को अच्छे से आपको समझना है, अच्छे से पढ़ना है फोकस होके। शुरू वाले लाइन आप बेसिक्स पढ़ लोगे थोड़ा, उसके बाद जो जो लाइन हाईलाइट किया हुआ उन सब पे ज़्यादा फोकस रखना है और नोट्स भी साथ ही साथ देखते जाओगे। इससे क्या होगा, दोनों ही चीज़ आपको अच्छे से समझ में भी आएगा और नोट्स आपको बनाने की भी जरूरत नहीं। नेक्स्ट टाइम रिवीजन के लिए आप नोट्स को यूज़ कर सकते हो। बट ध्यान रहे, एनसीईआरटी को आपको at least 2 to 3 times तो रीडिंग मारना ही है। फर्स्ट टाइम टाइम लगेगा, सेकंड टाइम स्पीड में कर पाओगे, थर्ड टाइम और भी स्पीड में। नेक्स्ट अगर मैं पीवाईक्यूज के शॉर्टकट ट्रिक की बात करूँ, आपको जो लास्ट 20 ईयर्स का पीवाईक्यूज करना है या फिर फिफ्टीन ईयर्स का करना है, बट आपका टॉपिक वाइज होना चाहिए। आपको सिंपली करना क्या है, कोई भी चैप्टर आप पढ़ने जा रहे हो उससे रिलेटेड पीवाईक्यूज करना है, तो आपको पीवाईक्यूज सॉल्व नहीं करना है, आपको देखना है कि उस चैप्टर से लास्ट ट्वेंटी ईयर्स में कितने क्वेश्चन आ चुके हैं। मान लेता हूँ ट्वेंटी क्वेश्चन आए हैं तो आपको उन ट्वेंटी क्वेश्चन को रीडिंग मारना है और उससे रिलेटेड आपको जो है आंसर को भी आपको देख लेना है, समझना है, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपली करना क्या है, उन सब क्वेश्चन से रिलेटेड आपको जो है टॉपिक को भी एक बार पढ़ लेना है। फिर उसके बाद उन्हीं सब क्वेश्चंस को दोबारा से आप खुद से सॉल्व करने की कोशिश करोगे, यानी कि आंसर करोगे। एक बार आपने क्वेश्चंस भी पढ़ लिया, आंसर भी पढ़ लिया, इससे क्या होगा कि आपका माइंड में लोड नहीं पहुंचेगा। एक बार आपने उन सब क्वेश्चंस को पढ़ लिया, आंसर भी पढ़ लिया, उसके बाद दोबारा से सॉल्व करने जाओगे तो आराम से सॉल्व कर पाओगे। और इससे क्या होगा कि अगर सिमिलर टाइप के क्वेश्चन नीट एग्जाम में आते हैं तो आराम से आप सॉल्व कर पाओगे। ये सब चीज़ मैं शॉर्टकट ट्रिक वाले वीडियो में डिटेल में बात करूँगा। नेक्स्ट अगर मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस की बात करूँ, रेगुलर बेसिस पे आपको जो हंड्रेड से लेकर one fifty plus question practice करना है, क्वालिटी क्वेश्चन होना चाहिए हर चैप्टर से रिलेटेड। उसके बाद जो रिवीजन के लिए मैंने फाइव वेज बता रखा है, एक वीडियो अपलोड किया था कल ही, उस वीडियो को देख लो, वहाँ से आप रेगुलर बेसिस पे रिवीजन भी कर पाओगे, क्या क्या चीज़ अप्लाई करना है वो सब कुछ मैंने उस वीडियो में बता रखा है। नेक्स्ट अगर मैं स्टडी अप्रोच की बात करूँ, देखो आपको सिंपली अभी लेक्चर देखना तो ज़रूरी है और हर चैप्टर से रिलेटेड लॉन्ग लेक्चर ही देखना है। आपको जो एक चैप्टर ऑलमोस्ट दो दिन में कंप्लीट करना होगा, जिससे रिलेटेड आप जो है लॉन्ग लेक्चर ही देखोगे, आराम से हो जाएगा। और साथ ही साथ आप नोट्स भी सामने रख लेना, लेक्चर देखते वक्त नोट्स सामने रखोगे, नोट्स को पढ़ते जाओगे। उसके बाद आप जो है कुछ क्वेश्चंस देख लेना, उसके बाद जो आप एनसीईआरटी रीडिंग मारोगे, एनसीईआरटी जैसे मैंने बताया वो तरीका अप्लाई करोगे, फिर आप करोगे क्वेश्चन प्रैक्टिस और उसके बाद जो आप पीवाईक्यूज करोगे, पीवाईक्यूज का जो तरीका बताया सेम चीज़ अप्लाई करोगे। फिर उसके बाद जो है दोबारा से एनसीईआरटी से या फिर नोट्स से आप रिवाइज कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से पढ़ोगे और रेगुलर बेसिस पे आपको जो शॉर्ट नोट्स के थ्रू सोने से पहले पंद्रह से बीस मिनट देकर आपको रिवाइज कर लेना है और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आप देख लोगे, सॉल्व करने की कोशिश करोगे। और वीकली बेसिस पे आप ट्राई करना टेस्ट देने की, या फिर टेस्ट का एक शॉर्टकट ट्रिक आपको मैं ट्रिक वाले वीडियो में बता दूंगा, उसको अप्लाई कर सकते हो। इससे क्या होगा कि आप आराम से क्वालिफाई के करीब हो जाओगे, क्वालिफाई आपका श्योर हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से आप पढ़ सकते हो अगर आप नीट एग्जाम क्वालिफाई करना चाहते हो। तो अगर आपका कोई भी कन्फ्यूजन है, क्वेश्चन है, आप कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूंगा। तो नीट से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैंने बना रखा है, जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.